Namaskar Dosto, स्वागत है फिर एक बार आपका DVP Reviews पर। इसके आप देख रहे हैं इस वीडियो में जो हम Taste करने जा रहे हैं nestle milkybar choo. तो ये जो है मिल्की बार ने कुछ नई कैंडी जो इन्होंने निकाली है, तो इस वीडियो में जो हम इसे Taste करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जो है शुरुआत करते हैं इसके नेट वेट से, मतलब आपको जो है ये कितने रुपये का पैक देखने मिलता है। तो ये जो है फाइव रुपीज़ का पैक है, जिसमें आपको जो है ये टेन ग्राम की जो है कैंडी ये देखने मिलती है। यहाँ पे इसको जो Price आपको फाइव रुपीज़ देखने मिल जाएगी। यहाँ पे जो आपको इसकी सारी न्यूट्रिशनल इन्फॉर्मेशन देखने मिल जाएगी, तो आप इसे पॉज करके पढ़ सकते हो। तो ये पर हंड्रेड ग्राम के हिसाब से जो इन्होंने न्यूट्रिशनल इन्फॉर्मेशन दी है, तो ये जो है टेन ग्राम की कैंडी है, तो उस हिसाब से आप उसका जो है अंदाज़ा लगा सकते हो। इंग्रीडियंट्स की बात करूँ तो यहाँ पे जो आपको सारे इंग्रीडियंट्स जो है देखने मिल जाएंगे, इसे भी आप जो है पॉज करके पढ़ सकते हो। इंग्रीडियंट जैसे कि आपको पता होता है कि ज़्यादा हेल्दी नहीं होते, वो कोई भी कैंडी में नहीं होते ऑलमोस्ट, तो आपको जो इन्हें ज़्यादा कंज्यूम नहीं करना चाहिए, भले आप अडल्ट हो या फिर आप बच्चे हो। फिर जो है मैन्युफैक्चरिंग डेट की बात करूँ तो आपको manufacturing date, date of manufacturing जो यहाँ पे देखने मिल जाएगी रैपर की इस तरफ, ऐसे ओपन करोगे तो। और ये जो है फ्रॉम नाइन मंथ्स है फ्रॉम डेट ऑफ पैकेजिंग। तो अभी जो इसे झट से ओपन कर लेते हैं और देखते हैं कि ये नई चो कैसी है या फिर रेगुलर मिल्की बार की तरह। मुझे तो यहाँ पे रेगुलर मिल्की बार की तरह ही लग रही है, बस इसमें थोड़ा यहाँ पे पिंक कलर जो देखने मिल रहा है। तो मुझे लग रहा है कि जो इसे यहाँ पे इन्होंने मेंशन भी किया है स्ट्रॉबेरी फ्लेवर, तो यहाँ पे मुझे लग रहा है कि स्ट्रॉबेरी स्ट्रॉबेरी फ्लेवर ऐड करने की वजह से इन्होंने जो है इसे नाम दे दिया है milkybar choo. लेकिन ये एक रेगुलर मिल्की बार की तरह ही देखने मिल रही है इसे जो है। ओके, इस तरह से आप देख सकते हो। तो अभी इसे Taste कर लेता हूँ मैं। तो बस रेगुलर मिल्की बार जो होती है उसकी सेम Taste आ रही है, बस कि इसमें जो है इन्होंने जो स्ट्रॉबेरी फ्लेवर ऐड किया है उस हिसाब से यहाँ पे इन्होंने milkybar choo करके जो इसे नाम दिया होगा, कि ज़्यादा च्यूई है तो उस हिसाब दिया उस हिसाब से दिया होगा या फिर और कोई रीज़न होगा। लेकिन बेसिकली यही है कि रेगुलर मिल्की बार है जिसमें स्ट्रॉबेरी फ्लेवर जो है ऐड किया गया है। और हर बार की तरह जिस तरह हमें मिल्की बार टेस्टी लगती है वैसे ये जो है milkybar choo टेस्टी है। तो ये था हमारा वीडियो इस milkybar choo के बारे में। तो अगर आपको इनका नया स्ट्रॉबेरी फ्लेवर जो है Taste करना है तो आप डेफिनेटली जो इसे ट्राई कर सकते हो। ये फाइव रुपीज़ के पैक में भी आता है और इससे बड़े वाले पैक में भी आ जाता है। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलता है अगले वीडियो में।